हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Technical Hindi Guruji. फ्रेंड्स, छात्रों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। जी हाँ फ्रेंड्स, एमसीसी द्वारा एक बिल्कुल अभी अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है और आप देख सकते हैं यहाँ पर सात दिसंबर 2020 बिल्कुल अभी अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है। जी हाँ फ्रेंड्स, जो छात्र Mopup round में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं उन छात्रों के लिए अच्छी खुशखबरी आ चुकी है, क्योंकि उनका Mopup round का जो प्रोसेस था वो स्टार्ट हो चुका है और आज ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो एमसीसी ने रिलीज़ किया है वो छात्रों के लिए जो Mopup round में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं उन छात्रों का जो काउंसलिंग का प्रोसेस है वो आज से शुरू हो चुका है, स्टार्ट हो चुका है। जी हाँ फ्रेंड्स, Mopup round छात्रों के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन एमसीसी द्वारा रिलीज किया गया है। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा फ्रेंड्स, और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक करने के बाद Technical Hindi Guruji चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें और इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, जिससे सभी छात्रों को इस ऑफिशियल अपडेट का पता चल सके। तो जैसे ही फ्रेंड्स आप एमसीसी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाते हैं तो आपको यहाँ पर आज की डेट में एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन स्क्रॉल होते हुए दिखेगा। यहाँ से देख सकते हैं notice regarding NRI conversion for mop up round, ठीक है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, Mopup round के छात्रों के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। यहाँ पर लिखा है Mopup round और आज ही की डेट लिखी होगी सात दिसंबर 2020। इस पर क्लिक करके हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन को डाउनलोड करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने ऑफिशियल नोटिफिकेशन एमसीसी द्वारा जो रिलीज किया गया है उसे ओपन कर लिया है। Government of India director general of health service dated सात दिसंबर 2020 और आज ही की डेट यहाँ पर मेंशन है। यहाँ से देख सकते हैं notice, kind attention candidates who want to get their nationality converted from Indian to NRI. जो छात्र Mopup round में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं और वो अपनी जो नेशनलिटी है इंडियन टू एनआरआई में कन्वर्ट करना चाहते हैं उन छात्रों के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। तो देखिएगा यहाँ पर क्या बोला गया है। यहाँ पर देखिए बोला गया है कि it is for the information to all the candidates that those who are claiming to be NRI as per the direction order of honourable Supreme Court of India in case number यहाँ पर ये दिया है डीम्ड यूनिवर्सिटी इन कर्नाटक, ठीक है, यूनियन ऑफ इंडिया, डेटेड बाईस आठ दो हज़ार सत्रह, copy enclosed. Such candidates should send their relevant documents are mentioned below in support of their claiming of change of nationality from Indian uh, other to NRI through email. Email address यहाँ पर दिया है, आप यहाँ ईमेल एड्रेस को देख सकते हैं। ध्यान रहे आपको email address N R I dot A D G M E M double C one at the rate Gmail dot com, ये ईमेल I D आपको यहाँ मेंशन हुई दिखेगी। उसके बाद बोला गया है कि from five P M of seventh December दो हज़ार बीस Monday till nine A M of ninth दिसंबर 2020 वेडनेसडे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर बोला है जो ऐसे कैंडिडेट हैं जो अपनी नेशनलिटी को कन्वर्ट करना चाहते हैं इंडियन से एनआरआई में और Mopup round में, ध्यान रहे Mopup round में जो छात्र पार्टिसिपेट करना चाहते हैं और इंडियन से एनआरआई में अपनी नेशनलिटी को कन्वर्ट करना चाहते हैं, वो छात्रों के लिए यहाँ पर बताया गया है कि आज 7 दिसंबर है और आज ही से 5 बजे से आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं, ठीक है, जो रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स होंगे, मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगा कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको सबमिट करने होंगे। आप अगर इंडियन से एनआरआई में अपनी नेशनलिटी को कन्वर्ट करना चाहते हैं तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की आपको आवश्यकता यहाँ पर पड़ेगी। तो ऐसे छात्र जो, अ, अपनी एनआरआई, ऐसे छात्र जो अपनी इंडियन से एनआरआई में अपनी नेशनलिटी को कन्वर्ट करना चाहते हैं तो जो रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स हैं वो 7 दिसंबर यानी आज से सेंड किए जा रहे हैं। आपको 9 दिसंबर, अ, तक स-, सुबह 9 बजे तक के आपके पास समय है। 9 दिसंबर तक अपने सभी डॉक्यूमेंट्स इस मेल आईडी पर सेंड कर दीजिएगा, जो कि मेल आईडी आपकी है N R I dot A D G M E M C C one at the rate Gmail dot com. ये मेल आईडी है। इस मेल आईडी पर 9 दिसंबर सुबह 9 बजे तक आप अपने जो रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स हैं, अ, वो इस पर सेंड कर दीजिएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपकी नेशनलिटी इंडियन से एनआरआई में कन्वर्ट हो तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स सेंड करने हैं वो मैं आपको बताऊंगा। इस मेल आईडी पर आपको सभी डॉक्यूमेंट्स फॉरवर्ड करने होंगे एक पीडीएफ में बना करके, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर बोला गया है कि all such candidates are advise to be in touch with the M C C dot N I C dot in website for further course of action. और फर्दर एक्शन के लिए आ, जो है आपको, अ, जो एमसीसी की वेबसाइट पर वेबसाइट है उसके टच में रहिएगा। Mail received before after the stipulated time will not be considered. Candidates are advise to send all documents enclosed in single mail only within stipulated time. यहाँ पर बोला गया है कि आपके पास जो भी आपको समय दिया गया है 7 दिसंबर से लेकर 9 दिसंबर तक, इसी समय अंतराल में, इसी समय के बीच में आप जितने भी डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं वो डॉक्यूमेंट्स सेंड कर दें। उसके बाद यहाँ पर बोला गया है कि, अ, अगर आप इससे पहले या 9 दिसंबर के बाद अगर कोई भी डॉक्यूमेंट्स आप भेजते हैं तो, अ, सुबह 9 बजे के बाद, तो आपके डॉक्यूमेंट को कंसीडर नहीं किया जाएगा, उन छात्रों का इंडियन से एनआरआई में कन्वर्ट नहीं किया जाएगा, ध्यान रहे। तो आपको 9 दिसंबर सुबह 9 बजे से पहले अपने सभी डॉक्यूमेंट्स को भेज देना है इस मेल आईडी पर पीडीएफ के तौर में। उसके बाद आगे यहाँ पर बोला गया है कि the following condition are required to be made by the condition candidates apply for change of their category Indian other to NRI. उसके बाद यहाँ पर देखिएगा आप कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको भेजने हैं। The list of documents to be sent through email are as follow. आपको ये सभी डॉक्यूमेंट्स इस मेल आईडी पर फॉरवर्ड करने होंगे। पहला डॉक्यूमेंट्स आपका है कि documents claiming that sponsor as is an NRI, passport हो या वीजा ऑफ स्पॉन्सर।
उसके बाद यहाँ पर देखिए आपका जो पहला डॉक्यूमेंट्स है वो यहाँ पर बोला गया है कि जो एनआरआई का स्पॉन्सर जो आपका क्लेमिंग है वो डॉक्यूमेंट्स आपको भेजना होगा, चाहे पासपोर्ट हो चाहे वीजा हो स्पॉन्सर्स का। उसके बाद सेकंड डॉक्यूमेंट्स आपका है रिलेशनशिप ऑफ एनआरआई, एनआरआई के साथ आपका क्या रिलेशनशिप है, candidate as per the court order. ये कोर्ट ऑर्डर है कि कैंडिडेट का कैंडिडेट का एनआरआई के साथ क्या रिलेशनशिप है, वो आपको सर्टिफिकेट यहाँ पर देना होगा। थर्ड डॉक्यूमेंट्स आपका है affidavit from the sponsor that he she will sponsor the entire course fee of candidates duly notarized. और आपका जो स्पॉन्सर है उसका एफिडेविट आपको यहाँ पर देना होगा स्पॉन्सर के लिए। चौथा आपका है एम्बेसी सर्टिफिकेट, जो आपका एम्बेसी सर्टिफिकेट होता है स्पॉन्सरशिप का वो आपको यहाँ पर देना होगा। पांचवा डॉक्यूमेंट्स आपका है NEET स्कोर कार्ड, आपका जो NEET का स्कोर कार्ड है वो आपको यहाँ पर भेजना होगा। ये पांच डॉक्यूमेंट्स हैं, पांचों डॉक्यूमेंट्स आपको एक पीडीएफ तौर में बना करके इस मेल आईडी पर भेजने हैं, जो कि 9 दिसंबर सुबह 9 बजे तक का आपके पास समय है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखिएगा Notice पोस्टेड ऑन 7 दिसंबर 2020। तो फ्रेंड्स ध्यान रहे कि आपको इस डेट के अंतराल में भेज देने हैं, क्योंकि फर्स्ट जो काउंसलिंग हुई थी राउंड की, सेकंड राउंड की काउंसलिंग हुई थी, उनमें छात्रों ने जो टाइम दिया गया था उस टाइम से पहले डॉक्यूमेंट्स नहीं भेजे। फिर छात्रों ने बहुत ज़्यादा मुझसे कमेंट किए कि सर क्या करें, हमारा नेशनलिटी कन्वर्ट नहीं हुआ। तो भाई मैं इसमें कुछ नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि आपके पास एक टाइम बॉन्ड है, टाइम दिया गया है, उस टाइम के अंदर आपको अगर डॉक्यूमेंट्स नहीं भेजे जाते हैं तो आपका एनआरआई में कन्वर्ट नहीं होगा। उसके बाद देखिएगा यहाँ पर आगे यहाँ पर आपका रिट पिटीशन दिया गया है, ठीक है, इसको आप देख सकते हैं। इसको जो है मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, अन्यथा नहीं तो Telegram पर अपलोड कर दूंगा, Telegram की भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से इस Notice को आप डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये नोटिफिकेशन है, और इसके अलावा आपसे कोई भी दिक्कत प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ लें। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।